Nepal cricket के साथ हो गई बड़ी साजिश। नेपाल को विश्व कप में रोकने का प्लान हुआ तैयार। नेपाल के प्रदर्शन से डर गई बड़ी बड़ी टीमें। नेपाल की विश्व कप की उम्मीदों को लगा बड़ा झटका। नेपाल बोर्ड की नाकामी ने खिलाड़ियों की उम्मीदों पर फेरा पानी। क्या नेपाल की विश्व कप की आस रह जाएगी अधूरी? अठारह जून से जिम्बाब्वे में वर्ल्ड कप क्वालिफायर मुकाबले शुरू हो रहे हैं। इन मुकाबलों में जो दो टीमें टॉप पर पहुंचेंगी विश्व कप के लिए क्वालिफाई करेंगी। लेकिन इन मुकाबलों से पहले ही नेपाल को बाहर करने के लिए साजिश रची जा रही है। नेपाल के खिलाफ बड़ी बड़ी टीमों की साजिश हो रही है। नेपाल के खिलाड़ियों के प्रदर्शन से खौफ में हैं कभी धुरंधर टीमों में शुमार रहे देश। यही वजह है कि नेपाल को रोकने की हर संभव कोशिश की जा रही है। इसमें जितनी बड़ी भूमिका विरोधी देशों की है, इसमें कम बड़ी भूमिका नेपाल क्रिकेट बोर्ड की भी नहीं है। कौन है वो देश जो नेपाल के खिलाफ रच रहे हैं साजिश? सबूतों के साथ इसका पूरा खुलासा हम करेंगे, बस साठ सेकंड का इंतजार कीजिए, पूरी कहानी खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। लेकिन इससे पहले आपको बताते हैं कि हम क्यों कह रहे हैं कि नेपाल के खिलाफ जानबूझकर साजिश की जा रही है। I C C cricket world cup qualifier के मुकाबलों को लेकर नेपाल की टीम का एक पूरा चार्ट आ गया है। इस चार्ट को आप जरा गौर से देखिए। जिम्बाब्वे में होने वाले क्वालिफायर मुकाबलों में नेपाल ग्रुप स्टेज की शुरुआत में ही अपना पहला मैच खेलेगी जिम्बाब्वे के खिलाफ, दूसरा मैच यू एस ए के खिलाफ, तीसरा वेस्टइंडीज के खिलाफ और चौथा नीदरलैंड के खिलाफ। लेकिन इस चार्ट में उससे पहले वार्म अप मैचों का भी जिक्र किया गया है। तेरह जून को नेपाल यू ए ई के खिलाफ वार्म अप मैच खेलेगी, पंद्रह जून को ओमान के खिलाफ वार्म अप मैच खेलेगी। अब साजिश नंबर एक, नेपाल की क्रिकेट टीम ने एसोसिएट देशों की हर एक टीम को हराया है, वो फिर चाहे यू ए ई हो या फिर ओमान, सभी को धूल चटाई है। कई कई बार यू ए ई और ओमान के साथ खेला है, लेकिन विश्व कप में मुकाबला धुरंधर टीमों के साथ होगा। क्वालिफायर में भी जिम्बाब्वे, वेस्टइंडीज और श्रीलंका जैसी दिग्गज टीमें शामिल हैं। लेकिन नेपाल को प्रैक्टिस के लिए मिलने वाले वार्म अप मैच किसके साथ खिलवाए जा रहे हैं? यू ए ई और ओमान के साथ।
यानी उन्हीं एसोसिएट टीमों के साथ जिन्हें वो कई बार हरा चुकी है, जिनके खिलाड़ियों की ताकत से वो पहले से वाकिफ है। क्या ये उचित है? आपको वार्म अप मैचों के मुकाबले किसी मजबूत टीम के साथ खिलाने चाहिए थे, लेकिन नहीं। एक तरफ जहां उनसे घटिया घटिया टीमें वार्म अप मुकाबलों में अच्छी टीमों के साथ खेल रही हैं, वहीं नेपाल को यूएई और ओमान जैसी टीमों से प्रैक्टिस मैच खिलाए जा रहे हैं। विश्व कप क्वालिफायर मुकाबलों में ग्रुप ए में जिम्बाब्वे और वेस्टइंडीज जैसी मजबूत टीमें शामिल हैं, तो इसके साथ ही यूएसए और नीदरलैंड जैसी टीमें भी शामिल की गई हैं, जिन्हें कंपैरेटिवली दूसरी टीमों से मजबूत कहा जा सकता है। जबकि ग्रुप बी में श्रीलंका को छोड़कर बाकी सारी टीमें बेहद कमजोर हैं। तो क्या जानबूझकर ऐसा ग्रुप डिसाइड किया गया जिससे नेपाल इन टीमों से मुकाबला जीत ही ना पाए? सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें नेपाल क्रिकेट बोर्ड की नाकामी भी शामिल है, क्योंकि कैन की तरफ से किसी भी तरह का कोई प्रतिरोध नहीं किया गया कि प्रैक्टिस मुकाबले किसी अच्छी टीमों के साथ आयोजित कराए जाएं। ग्रुप को डिसाइड करने में भी नेपाल क्रिकेट बोर्ड को कुछ इंटरफेयर जरूर करना चाहिए था। ऐसे में नेपाल क्रिकेट बोर्ड की कमजोरी खिलाड़ियों के लिए मुश्किलात खड़ी कर रही है। अब साजिश नंबर दो, पहले कहा जा रहा था जिम्बाब्वे के क्वालिफायर मुकाबलों से पहले नेपाल की टीम दक्षिण अफ्रीका में प्रैक्टिस करेगी, वहां की मजबूत टीमों के साथ प्रैक्टिस मैच खेलेगी, लेकिन अब दक्षिण अफ्रीका का दौरा भी खटाई में पड़ता नजर आ रहा है। माना जा रहा है कि अभी तक यह तय ही नहीं है कि नेपाल की क्रिकेट टीम दक्षिण अफ्रीका जाएगी भी या नहीं, और अगर जाएगी तो किसके साथ मैच खेलेगी ये तय नहीं है। ऐसे में सवाल खड़े होना लाजमी है कि नेपाल को विश्व कप में रोकने के लिए कौन रच रहा है बड़ी साजिश? कौन है जो नेपाल के मंसूबों को पूरा नहीं होने देना चाहता? नेपाल का क्रिकेट बोर्ड आई सी सी के सामने इतना कमजोर क्यों नजर आ रहा है? Astitva News के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।